दोस्तों, इतने बड़े बोर्ड पर अंग्रेजी के दो शब्द लिखे हुए, ही इज और ही वॉज। आप कहेंगे ये तो बड़े छोटे से हैं, असल में इन्हीं में ही पूरी अंग्रेजी रखी हुई है। अगर ये चीज क्लियर नहीं हुई ना तो आप अंग्रेजी सीख ही नहीं सकते। ही इज, ही वॉज, ऐसे ही जरा यहां पर देखिए, ही विल बी और ही हैज। ज्यादा नहीं, बस ये चार क्लियर कर लो, समझ लो नैया पार। आओ एक एक करके बताता हूं। मेरा नाम है सरताज, आप देख रहे हैं सरताज सर की क्लास, मैं हूं आपका इंग्लिश स्पीकिंग ट्रेनर। सुनिए भाई, सबसे पहले हम बात करते हैं ही इज की। अगर आपसे कोई पूछे ही इज का मतलब क्या होता है तो आप एक ही जवाब देंगे, मतलब एक ही मतलब होता है उसका जो है, लेकिन नहीं, इस ही इज के एक नहीं तीन तीन मतलब होते हैं। सुनो भाई साहब, डिपेंड करता है अलग अलग सिचुएशन पे। सबसे पहला जो मतलब होगा वह है, वह है। अब क्या है? वह डॉक्टर है, वह टीचर है, वह झूठा है, वह सच्चा है, वह अच्छा है, वह लंबा है, वह छोटा है, वह मोटा है, वह है। लेकिन ये तभी बनाया जाएगा जब आप ही इसके बाद कोई नाउन लगाते हैं। कोई नाउन, नाउन मतलब नाम, लंबा, मोटा, छोटा, अच्छा, बुरा, अमीर, गरीब। जैसे वह अच्छा है तो कैसे बोलेंगे हम इसको? ही इज गुड. अब देखिए, अरे भैया गुड तो लिख दो, ही इज गुड. अब देखने वाली बात यह है कि देखिए यहां पर तो ही इज ही लिखा है, लेकिन आगे एक नाउन लगा देने से इसका मतलब बदल गया। लेकिन ही इसका दूसरा मतलब देखो भाई, ही इसका दूसरा मतलब होता है वह रहा है। देखिए चीज वही, चीज वही, ही इज, लेकिन मीनिंग अलग। क्यों अलग? क्योंकि इस बार अब इसके बाद नाउन नहीं आने वाला, अब इसके बाद आने वाली है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। जैसे गो का गोइंग, स्लिप का स्लिपिंग, कम का कमिंग, डांस का डांसिंग, ईट का ईटिंग, रीड का रीडिंग, है ना, तो आईएनजी लगाना है। जैसे वह सो रहा है, वह सो रहा है, तो इसे अंग्रेजी में बोलेंगे he is sleeping, he is sleeping. अब देखिए चीज वही है, ऊपर भी ही इज, नीचे भी ही इज, लेकिन चेंज कैसे हो गया, कैसे मैजिक हुआ? आगे की चीज चेंज करने से, नाउन के बजाय आईएनजी लगा दिया। ही इज का एक और मतलब होता है। अब वो सुनिए क्या होता है। आप कहेंगे तो पहली बार देख रहे हैं एक कितने सारे, जी हाँ, इसी को तो अंग्रेजी कहते हैं। ही इज का अगला मतलब होता है उसे किया जाता है, उसे किया जाता है। जैसे उसे पीटा जाता है, उसे बुलाया जाता है, उसे खिलाया जाता है, उसे खरीदा जाता है, उसे बेचा जाता है, उसे समझाया जाता है, उसे नहलाया जाता है, वगैरह वगैरह। तो यहां पे उसे कोई काम किया जाता है उसके साथ, तो ऐसी कंडीशन में हम ही इजी लगाएंगे। बस फर्क यह है कि अब आप ना तो नाउन लगाएंगे ना आईएनजी लगाएंगे, बल्कि अब लगाएंगे आप क्या लगाएंगे, वर्ब की थर्ड फॉर्म। हाँ जी, वर्ब की थर्ड फॉर्म। और जैसे ही वर्ब की थर्ड फॉर्म लग जाएगी तो वह उसे किया जाता है। जैसे उसे पीटा जाता है, यही बनाते हैं, उसे पीटा जाता है, तो चीज तो वही रहेगी, ही इज, लेकिन पीटने को बीट कहते हैं, थर्ड फॉर्म हो जाएगी बिटन।
bitten, he is bitten. देखिए ये भी he is है, ये भी he is, ये भी he is, ये भी he is, लेकिन वह है, वह अच्छा है, रहा है, वह सो रहा है, किया जाता है, उसे पीटा जाता है, उसे बुलाया जाता है, he is called ऐसे। तो अलग-अलग चीजें एक ही के साथ। अब ऐसे ही आता है he was, ध्यान सुनेंगे, he was. अब इसके भी तीन मतलब होंगे दोस्तों। He was पहला मतलब सुनेंगे, पहला मतलब इसका होता है वह था, वह था। जैसे वह डॉक्टर था, वह टीचर था, वह अमीर था, वह अच्छा था, वह ये था, वो वो था। लेकिन कब? जब आप इसके साथ लगा देंगे कोई नाउन, जैसे वह गरीब था, वह गरीब था, तो इसे कैसे बोलेंगे? He was poor, he was poor. लो जी कितना सिंपल। देखिए he was ही आ रहा है, लेकिन इसे he was को वह था बनाने के लिए हमने आगे एक नाउन जोड़ दिया। लेकिन he was के साथ एक और एक्सपेरिमेंट करते हैं, सुनिए। अगर हम he was को, इसकी दूसरी हिंदी पहले सुनेंगे, वह रहा था, वह रहा था, क्या रहा था? कोई भी काम कर रहा था, वह सो रहा था, वह जा रहा था, वह आ रहा था, वह पढ़ रहा था, वह खेल रहा था, वह रो रहा था, कोई भी काम कर रहा था। ऐसी कंडीशन में हमें लगाना है इसमें क्या बनाने के लिए आईएनजी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी। जैसे वह सो रहा था, यही बना लेते हैं, तो कैसे हो जाएगा? He was sleeping, he was sleeping. अब यहां पर भी गौर करने वाली बात है, यहां पर भी वाज ही है ही के साथ, ऊपर भी, लेकिन नीचे सिर्फ आगे की चीज बदल के पूरा माहौल चेंज कर दिया। अगला देखेंगे दोस्तों, he was का एक और मतलब होता है। अब वो मतलब सुनिएगा, वो मतलब होता है उसे किया गया था, उसे किया गया, सॉरी किया गया था नहीं, उसे किया गया। जैसे उसे बुलाया गया, उसे पीटा गया, उसे खिलाया गया, उसे ठोका गया, उसे मारा गया, उसको खिलाया गया, उसे नहलाया गया। तो यहां पे हमने, बेटा तेरी भी ठोक पिटाई कर दूंगा, बैठ जा। तो यहां पे ऐसी कंडीशन में हम लोग क्या करेंगे, he was का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन आपने लगाना है यहां पे थर्ड फॉर्म को। जैसे आप थर्ड फॉर्म बना देंगे, आपका जो he was है वो कन्वर्ट हो जाएगा, उसने किया गया। तो ये कन्वर्टेबल है। ये देखिए, ऐसे समझ लीजिए ये चीज है कि, लेकिन ये सब इसकी एक्सेसरीज हैं। नाउन लगा दे तो कुछ, थर्ड फॉर्म लगा दे तो कुछ, आईएनजी लगा दे तो कुछ, सो उसे किया गया। जैसे उसे यहां पर उसे पीटा जाता है, he is beaten, उसे पीटा गया, पास्ट की बात कर रहे हैं, तो कैसे बोलेंगे, उसे पीटा गया, he was beaten, he was beaten. देखिए तो यहां पे भी he was है, यहां पे भी he was, यहां पे, लेकिन हमने एक्सेसरी चेंज कर दी। हमने इसमें नाउन लगा दिया तो काम अलग, हमने इसमें आईएनजी लगा दी तो काम अलग, हमने इसमें थर्ड फॉर्म लगा दी तो काम अलग। मतलब मिक्सचर मशीन एक, लेकिन उसे ग्राइंडर बनाना है, उसके मसाला पीसना है, अलग अलग ब्लेड लगा रहे हैं, तो वही चीज है दोस्तों। ये तो बड़ी बेसिक सी चीज है। अब थोड़ा सा और आगे चलते हैं, बस एक पेज और, और इस पे समझाता हूं। He will be और he has तो बड़े काम का है। सबसे पहले he will be की बात करते हैं, गौर से सुनेंगे।
He will be, he will be की भी तीन हिंदियां होती हैं। पहली है वह बनेगा। जैसे आप किसी के बारे में सोच रहे हो, डॉक्टर बनेगा, वो टीचर बनेगा, वो लॉयर बनेगा, वो लायर बनेगा, वो ये बनेगा, वो वो बनेगा, तो will be का प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन आपको ऐसी कंडीशन में नाउन लगाना होगा। जैसे वह एक टीचर बनेगा, वह एक टीचर बनेगा, सो हम बोलेंगे he will be a teacher, he will be a teacher. ऐसे यहां पर भी will be, लेकिन माहौल चेंज कैसे किया, नाउन लगा के। इसका एक और मतलब सुनिए he will be का। अगला मतलब आता है वह रहा होगा, वह रहा होगा। जैसे वह सो रहा होगा, पढ़ रहा होगा, वो खेल रहा होगा, वो नाच रहा होगा, वो नहीं आ रहा होगा, क्या वो जा रहा होगा, वो सो रहा होगा, वो कुछ भी कर रहा होगा। लेकिन ये बनाने के लिए हमें कौन सा ब्लेड लगाना पड़ेगा, इसमें हमें लगाना पड़ेगा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी वाला ब्लेड। जैसे वह सो रहा होगा, वह सो रहा होगा। सो ऐसी कंडीशन में वही he will be है ना, जैसे हम लगाते आ रहे हैं वैसे ही लगाएंगे। कैसे, he will be, he will be, लेकिन इस बार ING sleeping, he will be sleeping. यहां पे भी will be है, लेकिन चेंज कैसे हुआ, एक्सेसरी चेंज कर दी। Will be का एक और अर्थ होता है, एक और मतलब होता है, और वो सुनेंगे। और तीसरा वाला होता है उसे किया जाएगा, उसे किया जाएगा। जैसे उसे पीटा जाएगा, उसे खिलाया जाएगा, उसे बुलाया जाएगा, उसे नचाया जाएगा, उसे इनाम दिया जाएगा, ऐसे तो हम बना देते हैं उसे बुलाया जाएगा, ठीक है, यानी उसे ये काम कराया जाएगा, उसे किया जाएगा, उसे बुलाया जाएगा। बना लेते हैं, आजा भैया पेन। उसे तो वही he will be, सबसे पहले तो हम वही लिखेंगे जो हमारा चलता आ रहा है ऊपर से, he will be, he will be. बुलाने को कॉल कहते हैं, थर्ड फॉर्म लगा देंगे कॉल्ड। क्यों, कैसे बनेगा ये, कोई काम किया जाए, क्योंकि इसके साथ आपको लगानी पड़ेगी, रूल कहता है वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो देखिए अगर will be, he, he will be के बाद नाउन लगा दें तो वह बनेगा, he will be के बाद आईएनजी लगा दें वह कोई काम कर रहा होगा, he will be के बाद थर्ड फॉर्म लगा दें उसे किया जाएगा, उसे बुलाया जाएगा, उसे पीटा जाएगा। अब हैज का मसला थोड़ा अलग है, हैज का मसला देखेंगे। मैं इसके तीनों एक साथ, जितने पॉइंट एक साथ खोलता हूं, गौर से देखिएगा तो सारे पॉइंट्स है भाई, ध्यान देंगे, और इसके ज्यादा नहीं है, इसके दो ही पॉइंट्स हैं हमारे पास, दोनों पॉइंट खोल लेता हूं। देखिए इसके हम दो तरीके से यूज कर सकते हैं। इसका पहला यूज है उसके पास है, उसके पास पेन है, उसके पास कार है, उसके पास मोबाइल है, उसके पास टीवी है, उसके पास पंखा है। और दूसरा यूज है इसका वह चुका है, वह जा चुका है, वह आ चुका है, वह पढ़ चुका है। अब कैसे ही है इसको कन्वर्ट करें पास है में और चुका है, वेरी सिंपल। अगर आप पास है में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आपको बस सामान का नाम लिखना है, जिसे हम नाउन ही कह सकते हैं, किसी भी सामान का नाम। जैसे उसके पास मोबाइल है, उसके पास टीवी है, उसके पास आधार कार्ड है, उसके पास पैन कार्ड है, उसके पास राशन कार्ड है, उसके पास झाड़ू है। तो यहां पे उसके पास, तो मैं he has, उसके पास एक कार है, he has a car, he has a car, उसके पास एक कार है। तो यहां पे चीज वही ही है, लेकिन अलग कैसे दिखा, नाउन लगा के। अब इसके बाद एक और बना लेते हैं, वह चुका है। तो इसे बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, he has को कन्वर्ट करना है, उसके पास है में से कन्वर्ट करना है चुका है में। तो आपको कुछ नहीं करना, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है बस, वह जा चुका है, यही बना लेते हैं। सो, देखिए आपको अभी एक होमवर्क दूंगा, होमवर्क लिए बिना बिल्कुल मत जाइएगा, बहुत काम का होमवर्क है। ही वह जा चुका है, ध्यान देंगे, he has, जाने को गो कहते हैं, थर्ड फॉर्म गॉन। यहां पर भी हैज ही लिखा है, अलग कैसे हो गया? वो इसलिए हो गया क्योंकि अब आपने एक्सेसरी या ब्लेड चेंज कर दिया, अब उसका काम टास्क अलग हो गया, अब वो पीसने की बजाय वो उसका जो है क्या नाम भरता बना रहा है। सो देखिए एक बार जरा सा फ्लैशबैक देख लेंगे और उसके बाद हम चलते हैं होमवर्क की तरफ। अगर आप बहुत होनहार है तो होमवर्क जरूर करके जाइएगा, ध्यान दीजिएगा, मैं वेट करूंगा आपके कमेंट का। सुनिए यहां पर देखिए ही इसके तीन मतलब होते हैं। अगर ही इसके बाद नाउन लगा दो तो इसका मतलब हो जाएगा वह है, वह अच्छा है, वह बुरा है। अगर ही इसके बाद आईएनजी लगा दो तो हो जाएगा रहा है, वह सो रहा है, वह पढ़ रहा है, वह खेल रहा है। अगर ही इसके बाद थर्ड फॉर्म लगा दो तो हो जाएगा उसे किया जाता है, उसे पीटा जाता है, उसे बुलाया जाता है, उसे खिलाया जाता है। सेम ही है। अगर नाउन लगा दे वह था, वह डॉक्टर था, वह टीचर था। आईएनजी लगा दे रहा था, वह सो रहा था, वह पढ़ रहा था। और थर्ड फॉर्म लगा दे कि उसे किया गया, उसे बुलाया गया, उसे जिताया गया, उसे खिलाया गया। सेम अगले पेज पे हमने will be के साथ सीखा था, इसके भी तीन मतलब होते हैं। अगर नाउन लगा दो तो बनेगा, अगर आईएनजी लगा दो तो रहा होगा, और थर्ड फॉर्म लगा दो तो उसको किया जाएगा, उसे बुलाया जाएगा, पीटा जाएगा। और हैज को हम कन्वर्ट कर सकते हैं यहां तो क्योंकि ही है तो हैज है, वरना ये हैव भी होता है अगर आई you we दे बहुवचन आ जाए। ऐसे ही आ, आप इसकी जगह एम आर भी यूज कर सकते हैं अगर सब्जेक्ट चेंज होता है तो। आइए अब बारी है होमवर्क की दोस्तों, गौर कीजिएगा बड़े ध्यान से। इस वक्त आपके स्क्रीन पर कुछ सेंटेंसेस लिखे हुए नजर आ रहे हैं। इन सभी सेंटेंसेस की इंग्लिश ट्रांसलेशन दिल से कीजिएगा, जितने हो सके बनाइएगा, वो जो सारे बन जाएंगे, इजी है बहुत। और वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर पोस्ट कर दीजिएगा। मैं आपके आंसर्स का वेट करूंगा, आपके आंसर्स को हर्ट भी दूंगा, ठीक है ना। तो सारे के सारे कर दो जल्दी से। और दोस्तों मैंने सुना था कि सोशल मीडिया पर सिर्फ गर्ल्स की वीडियोस वायरल होती हैं, सिर्फ गर्ल्स ही आ, लोग देखना पसंद करते हैं, रोक लेते हैं रील्स और देखते चले आते हैं। लेकिन मुझे यकीन था कि मेरे देश के बच्चे ऐसे नहीं हैं, दुनिया के बच्चे ऐसे नहीं हैं, वो पढ़ने वाले बच्चे हैं, वो दुनिया को और देश को आगे ले जाने वाले बच्चे हैं, मुल्क को आगे ले जाने वाले बच्चे हैं। तो इसीलिए एक टीचर की वीडियो पर पिछले पचास दिनों में फेसबुक पेज पर हंड्रेड मिलियन से ज्यादा व्यूज आ गए। और मेरी रिसेंट वीडियोस आप सर्च करेंगे, फेसबुक पेज की बात कर रहा हूं, फिर से बता रहा हूं, कभी यूट्यूब पे जाओ, है ना, फेसबुक पेज पर कई वीडियोस पर बीस बीस मिलियन व्यूज पार है। तो आप समझ सकते हैं जब एजुकेशनल वीडियोस पे इतने व्यूज आने लगे तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है। आप खरीद सकते हैं मेरी किताब, अपने घर बैठे ऑर्डर कर सकते हैं अमेजॉन या फ्लिपकार्ट से, इसके अलावा कहीं से नहीं प्लीज। या फिर डाउनलोड कर सकते हैं मेरा एप्लीकेशन ग्रामर वाला, जहां पर super basic English speaking course trend में चल रहा है। ये सिर्फ उनके लिए जिनको इंग्लिश नहीं आती, अगर आपको थोड़ी बहुत भी आती है तो इससे मत लेना। सो, दोस्तों आज के लिए इतना काफी, अपना ध्यान रखिएगा, कल फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में। इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिएगा और जाते जाते एक प्यारा सा लाइक देकर जाना।